दोस्तों, नॉर्मली राजमा बनाने के लिए लोग तेल का इस्तेमाल करते हैं, पर जो आज मैं राजमा की रेसिपी लेके आई हूँ, इसको बनाने के लिए मैंने एक बूंद तेल का भी इस्तेमाल नहीं किया है। और ये जो राजमा, इनका स्वाद बहुत ही बढ़िया आया है। तो चलिए फटाफट हम बिना तेल के इस्तेमाल किए हुए राजमा को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये दो cup rajma लिए हैं और इनको मैंने लगभग एक घंटे के लिए गुनगुने पानी में भिगो के रखा था। राजमा यहाँ पर अच्छे से फूल गए हैं और अपने साइज़ के डबल हो गए हैं। अब हमें इनको उबालना है तो उबालने के लिए कुकर में डालेंगे हम राजमा को और साथ ही साथ इसी बाउल में भर के हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने ये पूरा ये चार cup पानी डाला है और पानी की मात्रा इतनी रखनी है कि राजमा अच्छे से डूबा रहे। और डालेंगे एक चम्मच नमक नमक को अच्छे से मिला देंगे। मिलाने के बाद कुकर को हमें बंद करना है और इसको रख देना है गैस पे। एक सीटी हम हाई फ्लेम पे लगाएँगे, उसके बाद गैस को कर देंगे हम लो और लो फ्लेम पे लगभग चार से पाँच सीटी आने तक राजमा को हम उबालेंगे। जब तक राजमा उबल रहा है तो प्याज और टमाटर को हम काट के ग्राइंड कर लेते हैं। तो मैंने ये दो टमाटर लिए हैं और एक प्याज ली है और इनको काट लेंगे। काटने के बाद इनको डालेंगे हम एक ग्राइंडिंग जार में। ग्राइंड करने के लिए जार में डालेंगे हम दो हरी मिर्ची, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, एक छोटा सा साफ किया हुआ अदरक का टुकड़ा और कटे हुए प्याज और टमाटर और इनको कर लेंगे बारीक ग्राइंड। तो ये यहाँ पर एकदम फाइन पेस्ट हो गया है बनके तैयार। इसको रख देते हैं हम साइड में और अब करेंगे सूखा मसाला तैयार। सूखा मसाला बनाने के लिए एक बाउल में डालेंगे डेढ़ चम्मच बेसन, आधा चम्मच haldi powder, दो चम्मच dhaniya powder, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच नमक, एक चम्मच garam masala, एक चौथाई चम्मच amchur powder और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। तो ये यहाँ पर हमारा मसाला बन के तैयार हो गया है। राजमा हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए राजमा यहाँ पर बहुत अच्छे से उबल गए हैं। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि अगर आपके राजमा अच्छे से नहीं उबलेंगे तो इनका स्वाद भी अच्छा नहीं आएगा। तो मैं आपको राजमा को चेक करा देती हूँ। राजमा यहाँ पर बहुत अच्छे से गल गया है और कुकर को मैंने गैस पे रख दिया है और गैस को मैंने ऑन किया है। अब हम इसमें डालेंगे तैयार की हुई टमाटर और प्याज की प्यूरी और साथ ही साथ अपना सीक्रेट मसाला और सबको हम अच्छे से मिला देंगे। मिलाते हुए मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हमें इन राजमा को लगभग 10 मिनट तक लो फ्लेम पे उबालना है। 10 मिनट हो गए हैं, राजमा यहाँ पर हमारा अच्छे से उबल चुका है और आप इसका कलर देखिए, टेक्सचर देखिए, एकदम परफेक्ट आ गया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और चलिए इसको कर लेते हैं हम सर्व।
प्लेट यहाँ पर मेरी तैयार हो गई है राजमा वाली। इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा नींबू। हम्म, और इसको हम टेस्ट करेंगे। ऑसम, बहुत ही बढ़िया इनका टेस्ट आया है। प्याज भी खा लेते हैं। तो इन राजमा को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि रेसिपी कैसी लगी, और इसको अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।